कैसे हैं आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंज तो आ गई हुमें फिर से एक नए ब्लोग के साथ और अभी का महीना है सावन और फर्ष्ट सावन आ गई है बहुत ही सुहावना मोशम आ गया है अगे बहुत हैं तो मेरी तरफ से आप लोग को सावन के हाद इक सुह काम ना है और यहां पर मैंने फेरी चुड़िा भी डाल दी है तो शंबारी इस बार में वर्थ करऊंगे वैसे तो मैं हर संबारी वर्थ करती हूं लेकिन इस बार मैं दो करूंगी तो अभी दो दिन और एक लाश्ट में करूंगी सोंबारी वर्थ तो मैं बच्पन से ये वर्थ करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये वर्थ करना प्लीज प्लीज सपोर्ट करो और विडियो पसंद आए तो लाइक, सेयर, सब्सक्राइब जरूर करना अपने फैमली दोस्ते की सांसा सेयर करना तो चलो वीडियो को रिष्टर कर दी हूँ और जो भी कुछ होगा सेयर करोंगी प्लीज आप लोग सपोर्ट करना मेरे चैनल को प्लीज बहुत दिन हो गया है, दो से तीन साल हो गया है, और मेरा अभी तक चैनल ग्रोथ नहीं हो पाया है, तो प्लीज आप लोग सपोर्ट करो, मुझे भी आगे बढ़ने का मौका दो, प्लीज, तो चलो मैं आप लोग अभी ले चलती हूँ छत पे, मौसम बहुत जादा अच्छा करके रखा है अभी, तो फ्रेंड्स यहां पे मैं आ गई हूँ छत पे, जैसा कि आप लोग देख सकते हो, और यहां का नजारा आप लोग देख सकते हो, कितना ज्यादा सुहाब ना मौसम करके रखा हुआ है, और अभी इतना ज्यादा मौसम ठंडा लग रहा था कि क्या बता हूँ, कि अभी पूरा घटा चाया हुआ था, और यहां पे अभी आधी आने वाली थी, और देख सकते हो, यहां आगे से भी, मैंने अपनी छत से विडियो रिकॉर्ड किया, और इस टाम इतना ज्यादा अच्छा लग रहा था, मौसम की आपको क्या बता हूँ देख सकते हो, पूरा काला करके रखा था, मौसम ने, और अभी आधी आने वाली थी, आधी के बाद बारी सुई थी, तो मैं सोची कि चलो आ जाती हूँ नीचे, क्योंकि आधी आ गई थी, तो यहां मैं आ गई हूँ नीचे, अभी मैं हूँ ब्रांडे पर, तो यहां से मै दिखाते हूँ उब्रांडे से कि कैसा दिखता है, ना जारा बाहर का, तो इस तरीके का ना जारा था, बाहर का, और यहां पे मैं आप लोग दिखा डी हूँ की, मैंने यहां पर अभूत का पिर लगाया है, और के, श़री वाइम निम्बो का, और आमला का मैंने यहां पर तो फ्रेंड्स यहां पर मैं आप लोग से बाते करने के लिए बैठ गए थी और मैं ब्रांडी पी बैठ गए थी तो यहां पर इतना ज्यादा बाहर सोर हो रहा था कि मैं आप लोग से सामने बात की वो कुछ सुना देही नहीं रहा था मतलब एक दम देरे-देरे से आवाज आ रहा था तो मैंने सुचा कि चलो जो भी मैंने बात किया है वो आई सबर करके ही आप लोग सुना दू क्योंकि ऐसे तो आवाज आई नहीं रहा था तो इसलिए तो यहां पर आप लोग देख सकते हो मैं अभी आ गई थी ब्रांडे पर और इस समय बहुत जोर से बारिस हो रही थी बाहर तो ऐसे ही मैं बैठ गई थी ब्रांडे पर और आप लोग उसे ऐसी सुचे कि चलो कुछ बाते कर देती हूं तो यहां पर मैं बात करना चाहूंगी अर्मान मलिक जो की वो दो साधी किये हुए है और दोनों बीबी उनकी इतनी ज्यादा खुब सूरत है जो लोग उनका व्लोग देखते हैं साध उन लोग को पता होगा तो मैं बता दू कि पायल फिर से मा बनने वाली है और वो डॉक्टर से दिखाने गए थी आज की ही वीडियो में मैंने देखा तो मैं सोची कि चलो मैं भी बता दू आप लोग को कि वो लोग गय है डॉक्टर के यहाँ और दूसरा बेबी प्लान कर रही है पाइल जी सो मैं यही दूआ करूंगी कि अच्छे से बेबी हो जाए उनको और जल्दी से हो जाए तो बस यही सोचा था कि चलो आप लोग से भी सेर कर दो जो की मेरे वीवर है जो मेरा वीडियो देखते हैं उनको मैं बता दू त तो यही था आज का वीडियो में मैंने सोचा कि चलो थोरा सा आप लोग से पाइल मलिक के बारे में कुछ बाती किया जाए जो कि यही बाते हैं वो फिर से माँ बने वाली है और वो अपना डॉक्टर से इलाज भी स्टार्ट कर दिया है वो अपना ट्रेट्मेंट हुई थी बाहर ब्रांडे पे कल का मौसम बहुत अच्छा था बारिस का दिन था तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और आज बहुत सुबह से ही धूप निकल गए थी तो देख सकते हो यहां पे मेरी सासु मां बैठी हुई हूई कि क्योंकि इस टाइम अपी बहुत लेके बैठी हुई थी तो फ्रेंड्स यह वीडियो है मेरा बेटा का जो कि यह 6 सार पुराना वीडियो है और यह वीडियो मेरा भाई के पास था तो यह भेजा तो मैंने सुचा कि चलो इस वीडियो में एड़ कर देती हूँ क्योंकि ऐसे गैलरी में रहेगा तो डिलीट ही हो जाएगा तो इसलिए मैंने सुचा कि चलो यूटूब पे डाल देती हूँ तो इसलिए मैंने इस में इस ब्लॉक में ही एड़ कर दिया इस वीडियो को तो देख सकते हो बिटा मेरा कितना छोटा था और अभी देखके मुझे बच्पन का इसका याद आ रहा था इस ट पे मैं नहा ली थी पुजा भी कर ली थी तो यहाँ पे पुजा करने के समय में रिकॉर्ड नहीं किया था जैसा कि आप लोग देख सकते हो यह है मेरा छोटा सा प्यारा सा मंदिर और यहाँ पे संकर भगवान का यहाँ पे मुर्ती डाला हुआ है हम लोग ने और यहाँ प साहुमा में रख़ी हूई है कर दोशने हैं, इस पूस्जार काम हैं, नहीं को दिख़ घर हमीन में दोशने कर दो दोटनले हैं, सो ब्रान नीचे मतलब सामनी घर के सामने जो की बारिस का समय था उसी टाइम मिला था तो देख सकते हो कच्छवा बहुत सूब होता है तो इसलिए हम लोग रखे हुए हैं घर में और अभी साइम का टाइम हो रहा था इस टाइम बज रहे थे साथ या साड़ी चाशे बज रह का ओना फेंगी नुट वाच्वा के यहां पर डाप 500 टरब मैंने दूद्च कड़ाया था यहां पर देख सकते हो मैंकि में जोला कर बार वगरं सब रखा हुआ है और यहां मैं गिपाव का हुए है तो चाह और खाना मा श्टम बन चुका था मेरा बशाया है इतना च्छफ क्योंकि लाइट चली गई थी और देख सकते हो लाइट के बाद लाइट आ जाएगी तो यहां पर देख सकते हो लाइट भी आ गई थी मैं अगय थी तो कैसा लग आज का वीडियो आप लो कमेंट करके जावी बताना तो अब मिलती हो पर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के थेंक यू बाइट गई हुआ हुआ है